हम्म बिल्कुल, आपने यहां पर जिक्र की कि लोगों के पास विकल्प क्या है। Congress एक तरीके से लग रहा है अनिल जी कि वो रिवाइव करने की बहुत कोशिश कर रही है, लेकिन जो एक कहते हैं ना कि एक तो परिवारवाद में जूझती हुई एक पार्टी के तौर पर नजर आई। जब अध्यक्ष के इलेक्शन की बात भी तो वहां पर भी एक बहुत बड़ी फूट पार्टी में नजर आई। चलिए मल्लिकार्जुन खड़गे को बना दिया गया, लेकिन उनकी कुछ ऐसी बयानबाजी हुई कि उसका फायदा bjp को जाता हुआ नजर आया। वहां rahul gandhi हम देख रहे हैं कि वो भारत जोड़ो यात्रा में लग रहे हैं। लेकिन गुजरात में अब जब हम ये पूरी स्थिति देख रहे हैं उसके बाद आगे क्या, आगे जब हम अब लोकसभा इलेक्शन की तरफ जाएंगे तो क्या ये जो स्थिति, जो ये तस्वीर अभी हमें गुजरात या फिर हिमाचल से नजर आ रही है अनिल जी, क्या वो आगे की तस्वीर आगे आने वाले जो लोकसभा चुनाव है, जनरल इलेक्शन की तस्वीर की तरफ आगे में बढ़ती नजर आ रही है? क्या एक हमें संकेत मिल रहा है? क्योंकि Congress ऐसी पार्टी है कि आपको लग रहा है वो ऐसे रिवाइव हो पाएगी अपने आप को, वो आगे कहते हैं ना rising from the phoenix, rising from the ashes, ऐसा उनके पास हो पाएगा और सिर्फ aam aadmi party ही bjp की एक टक्कर के तौर पर एक पार्टी नजर आ रही है?
देखिए, मैं नहीं मानता हूं कि aam aadmi party एक टक्कर देगी राष्ट्रीय लेवल पे। अभी वो उनको राष्ट्रीय स्टेटस भी अभी पाना है और उनका अभी कई राज्यों में मेजोरिटी ऑफ the states में aam aadmi party है नहीं। अभी उनको ऑर्गेनाइजेशन भी कहीं नहीं है। दूसरी पार्टियों से लोग इकट्ठे करके वो संस्था बनाने की कोशिश वो करते हैं। हिमाचल, गोवा में उन्होंने कोशिश की, हिमाचल में बनाने की कोशिश की, लेकिन बात चल नहीं पाई। गोवा में भी बात उनकी चल नहीं पाई। तो ये तो मैं नहीं मानता हूं कि राष्ट्रीय लेवल पे वो अकेले टक्कर दे देंगे भारतीय जनता पार्टी को। जहां तक Congress की बात है, आपने कहा कहावत आपने इंग्लिश की बोली, राइजिंग फ्रॉम द एशेज, तो मैं ये कहता हूं कि Congress के लिए it is a tall order, it is still a tall order. अब Congress की सेंस ऑफ टाइमिंग थोड़ी बड़ी अजीब सी होती है। चुनाव जब आ रहे थे, हिमाचल एक इंपॉर्टेंट था उनके लिए, गुजरात भी इंपॉर्टेंट हो है, aam aadmi party ने इसको आंका के इंपॉर्टेंट है क्योंकि मोदी जी और होम मिनिस्टर अमित शाह जी की जन्मभूमि है या उनका होम स्टेट है। इस पे अगर किसी तरीके से उनको झटका दिया जाए तो बहुत बड़ा 2024 के लिए मैसेज जा सकता है। Congress ने कहीं वो चीज भांपी नहीं। Congress की सेंस ऑफ टाइमिंग खराब मैं इसलिए कह रहा हूं कि Congress ने जो rahul gandhi साहब ने जो भारत जोड़ो यात्रा जो which is an excellent idea, उसकी टाइमिंग जो चुनी वो इलेक्शन से बिल्कुल बिल्कुल टकरा टकराव हो गया उसका। उसके बाद सारे का सारा फोकस जो पार्टी प्रेसिडेंट का चुनाव की जिस तरह से हुआ वो भी इन्हीं चुनावों के दौरान या इनके रनअप में, में हुआ, तो सारे का सारा फोकस बजाय चुनाव लड़ने के कहीं और लग गया। तो उसका खमियाजा तो मुझे लगता है Congress को भुगतना पड़ेगा। हाँ, लेकिन 2024 और उससे पहले 5 या 6 स्टेट्स के इलेक्शन हैं इस साल में, अभी आने वाले साल में, तो मुझे लगता है Congress को अब ये कोशिश उनकी रहेगी, एक तो ऑर्गेनाइजेशन को चुस्त दुरुस्त करना होगा उनको, और दूसरा भारत जोड़ो यात्रा का फॉलोअप अगर उनके स्टेट यूनिट्स कर पाए, उनका जो गुडविल बनी है, जो लोगों में मोबिलाइजेशन हुई है, बहुत अरसे के बाद देखने को मिला कि Congress के साथ आम लोग भी जुड़े उस यात्रा में, उनमें एक्साइटमेंट भी थी, लेकिन उसको फर्दर लेने का कोई अगर प्लान होगा और स्टेट यूनिट्स मुस्तैद होके आपसी लड़ाई छोड़ के अगर चलें साथ, तो Congress 2024 में कहीं आप खड़े होने की स्थिति में हो सकती है।
अनिल जी, एक सवाल मेरा ये होगा कि गुजरात से जुड़ा हुआ सवाल ये होगा कि बहुत से वो नेता जो bjp के विरोध में थे, जैसे हार्दिक पटेल हुए और भी एक दो नेता हैं जो नुकसान पहुंचाते हुए दिख रहे थे, अब वो अब bjp में हैं। इसके अलावा केजरीवाल की भी bjp में, माफ कीजिएगा, गुजरात में एंट्री हो चुकी है और जिस तरह से केजरीवाल बता रहे थे कि गुजरात में अब हमारी सरकार बनने वाली है और हम पूरी तरह से अब गुजरात में आ रहे हैं, एमसीडी के तो एमसीडी का भी वो दावा कर रहे हैं, तो क्या अगर हार्दिक पटेल बाहर होते, bjp पे ना होते, तो पाटीदार समाज, क्योंकि जातिगत अगर हम देखें जो समीकरण बनता है उसमें कोली है, पाटीदार एक बड़ा रोल निभाता है, 24% करीब कोली है और पाटीदार करीब 15% है, तो अगर ये बाहर होते तो क्या bjp को नुकसान होता हुआ देख रहे थे आप?
देखिए, एक वो एक बहुत बड़े नेता तो है नहीं हार्दिक पटेल, अभी यंग हैं, इज अपकमिंग लीडर अगर मैं कहूं। ये कह देना कि उनके एक तरफ जाने से पूरा नुकसान या फायदा एक तरफ हो जाएगा, वो नहीं है। But psychologically Bharatiya Janata party को डेफिनेटली फायदा हुआ है कि पाटीदार नेता जो इधर उधर बिखरे हुए थे उनको इकट्ठे करने की एक चेष्टा उन्होंने की है। उस चेष्टा में एक इसको एक बड़ा कदम माना जा सकता है। तो जाहिर है उनको बहुत अच्छा बोलते हैं, बड़े अच्छे वक्ता हैं, बड़ी उनकी स्ट्रगल भी रही है। हालांकि दल बदलने से थोड़े से क्वेश्चन मार्क उन पे जरूर उनकी नीयत पे उठाए गए या उठाए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूं कि पाटीदार वोट बैंक को इकट्ठा करने की दिशा में ये एक भारतीय जनता पार्टी के लिए एक मुफीद कदम था। कितना फायदा होगा, कितना नुकसान होगा, ये तो अब आठ तारीख के बाद नतीजे आएंगे और एनालाइज किया जाएगा तो ही पता लग पाएगा।
बिल्कुल, तो यही अनुमान था जिस पर अभी हम चर्चा कर रहे थे। अनिल जी, आप हमारे साथ शामिल हुए इस चर्चा में, आपका बहुत धन्यवाद करेंगे। आपके जरिए हमें काफी विश्लेषण करने का मौका मिला गुजरात, हिमाचल और दिल्ली एमसीडी चुनावों का। वैसे बिल्कुल 8 दिसंबर को नतीजे आएंगे गुजरात और हिमाचल के विधानसभा चुनावों के, और एक दिन पहले 7 दिसंबर को दिल्ली एमसीडी के नतीजे आएंगे और तब साफ हो जाएगा कि आखिरकार कौन सत्ता पर काबिज होता है। फिलहाल इस चर्चा में शामिल होने के लिए अनिल आनंद आपका, मेरे सहयोगी दीपक यादव आपका भी करेंगे धन्यवाद।